दोस्तों, काफी सारे अपडेट्स आए GST registration revocation पे। इस वीडियो में हम देखेंगे कि क्या स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस है, कैसे हम रिवोक करवा सकते हैं। लाइव फाइलिंग अब हम देखने वाले हैं। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बिना आगे ना बढ़े चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो लॉगिन जैसे ही हम करेंगे, जैसे ही हम पोर्टल लॉगिन करेंगे, आपके सामने सर्विसेज का एक ऑप्शन आएगा। यहाँ जो सर्विसेज का ऑप्शन यहाँ पे दिख रहा है आपको, ये सर्विसेज का ऑप्शन, सर्विसेज के ऑप्शन में जाना है। इसमें फर्स्ट ऑप्शन है रजिस्ट्रेशन, इसमें जाना आपको application for revocation of cancel registration. But इससे पहले आपको ये देखना, इंश्योर करना जरूरी है कि क्या आपने जब आपका रजिस्ट्रेशन कैंसिल हुआ था जिस डेट से, तब तक की सारे रिटर्न फाइल कर दी है क्या। तो आप जरूर ये चेक करें कि पोर्टल आपको जहां तक अलाउ कर रहा है रिटर्न फाइलिंग करना, क्या आपने भर दी है। अगर नहीं भरी तो उनको जरूर भरे जहां तक पोर्टल अलाउ कर रहा है। हमारे केस में उन्हें फाइल कर दी है, भर दी है। अब हमें जाना है application for revocation of cancel registration पे। इस पे जाने के बाद आपको क्या सेलेक्ट करना है दोस्तों, आपको सबसे पहले सिस्टम दिखाएगा, आपकी बेसिक डिटेल दिखाएगा, प्रिंसिपल प्लेस का एड्रेस दिखाएगा, आपका कब कैंसिल हुआ था तब दिखाएगा, उनतीस दिसंबर को हमारा कैंसिल हुआ। रीजन भी दिखा रहा है, failure to furnish return for continuous period of six month दिखा रहा है। लास्ट रिटर्न कौन सी फाइल करिए, दिसंबर की। आप देखिए दिसंबर को ही मेरा रजिस्ट्रेशन कैंसिल हुआ था और दिसंबर तक की मैंने रिटर्न भरी हुई है। Reason for revocation of cancellation ये आपको यहाँ पे डालना है, क्या रीजन है आपका रिवोकेशन ऑफ कैंसिलेशन का, तो उसमें आप जो नया नोटिफिकेशन आया उसका रेफरेंस भी दे सकते हो कि इस नोटिफिकेशन के तहत मुझे ये रिवोक करवाना है। अगर आपको कोई सपोर्टिंग लगानी है जिसमें आप लास्ट आपने जो रिटर्न भरी है उसका सपोर्टिंग आप यहाँ पे लगा सकते हो रिटर्न को डाउनलोड करके। इसके बाद आपको वेरिफिकेशन वाले ऑप्शन को टिक करना है, ऑथराइज सिग्नेटरी का नाम यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है, प्लेस का नाम डालना है और ईवीसी से आप इसको वेरीफाई कर सकते हो। बहुत ही आसान प्रोसेस है रजिस्ट्रेशन रिवोक करवाने की। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो, आपको पूरी प्रोसेस समझ में आई हो, तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। जल्दी ही हम लेके आएंगे आपके साथ और भी ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। दोस्तों मिलते हैं, थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।